हेलो बच्चा लोगों, कैसे हो? बढ़िया। चलिए, मेरा नाम है ALKESH SIR from Aaradhya Classes C T M Ahmedabad. दोस्तों, आज हम 11 साइंस इंग्लिश मीडियम वाले बच्चों के लिए फिजिक्स में जो, अ, चैप्टर नंबर 11 है उसका एक्सरसाइज का 12 नंबर का क्वेश्चन लेके आए हैं। दोस्तों 12 नंबर का सम बहुत इजी और मज़े वाला क्वेश्चन है दोस्तों, खाली समझने की ज़रूरत है। चलिए, ये क्वेश्चन मैं आपको दो अलग-अलग मेथड से करवाऊंगा, आपको जो मेथड अच्छी लगे वो आप एग्जाम में यूज़ कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों डैन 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 डैन, देवियों सज्जनों, let's start. Uh, 10 kilowatt drilling machine is used to drill a drill a bore in a small aluminium block of mass 8 kg। भैया सिंपल है, 10 किलोवाट का जो ड्रिलिंग मशीन है is used to drill a hole in a small aluminium block of mass 8 kg। ठीक है, ओहो सर एक एल्यूमिनियम का ब्लॉक है। सिंपल आपको मैं समझा देता हूँ, मेथड समझा दे रहा हूँ आपको मैं। अ, एक एल्यूमिनियम का ब्लॉक है, ऐसा कुछ, ऐसा कुछ, ठीक है। अब उस पर उसमें होल करना है तो उसके लिए मैंने ड्रिल मशीन ले लिया है दोस्तों, ड्रिल मशीन ले लिया है। ड्रिल मशीन का वायर कहीं पे हो रहा होगा, ठीक है, बोलो डन है दोस्तों। अब ये ड्रिल मशीन है जो, देखिए ड्रिलिंग मशीन, उसका पावर दे रखा है 10 किलो वाट, ठीक है। समझना, अ, डेटा कलेक्ट करने से पहले आप थॉट समझना तो बहुत मजा आएगी। हो क्या रहा है, 10 किलो वाट पावर वाला ड्रिलिंग मशीन है, उससे मैं एल्यूमिनियम के जो एक ब्लॉक है उसमें होल कर रहा हूँ, ठीक है दोस्तों। एल्यूमिनियम के होल ब्ला-, ब्लॉक में जो होल कर रहा हूँ, पूरा थॉट प्रोसेस समझना। क्या करेगा दोस्तों ये ड्रिल मशीन एल्यूमिनियम में होल तो करेगा, लेकिन यहाँ पे अब तू ड्रिल मशीन जब हटाएगा ना, फिर उसको यहाँ पे तू छू के देख खाली, इतना ज़बरदस्त गरम गरम लगेगा तुझे ये ब्लॉक, ये, ये अंदर ये होल का जगह या ब्लॉक भी है ना, बहुत गर्म लगेगा दोस्तों। क्यों, क्या हुआ ऐसा? तो, तो ड्रिल मशीन ने अपना हीट डर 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 ऐसा आवाज़ आता है ना, तो डर ऐसा ड्रिल ने अपना जो पावर है, अपना हीट है, वो इस ब्लॉक को दे दिया। क्या बात है सर, क्या बात है। मतलब heat loss by the drill machine is equals to heat gain by aluminium block. Done sir, done. तो कहीं पे कॉन्सेप्ट लिख के रख, heat loss by drill machine, drill machine Is equals to heat gain by aluminium block. बहुत गजब सर, बहुत गजब है ना। ओके दोस्तों, अब क्या बोला गया है ध्यान से सुनना। अब पढ़ रहे हैं हम क्वेश्चन, पढ़ रहे हैं क्वेश्चन, दो मिनट रुक जा, मैं अपने आप से करवा रहा हूँ थोड़ा। ड्रिल मशीन का पावर इतना है, ठीक है, बाजू में लिखता हूँ मैं एल्यूमिनियम ब्लॉक, उसका क्या हाल चाल है दोस्तों। तो देखो पढ़ो, ड्रिल मशीन का पावर इतना है, उसको एल्यूमिनियम का ब्लॉक है एट के जी का, तो मास लिख देता हूँ एट के जी का, उसमें होल करने के लिए यूज़ कर रहे हैं। How much is the, how much is the rise in temperature of the block, block के टेम्परेचर में कितना इंक्रीज होगा इन 2.5 मिनट्स, 2.5 मिनट में। मतलब कि सर ये ड्रिल मशीन को 2.5 मिनट तक एल्यूमिनियम के ब्लॉक में होल करने के लिए रख रहा हूँ, 2.5 मिनट तक चल रहा है, चल रहा है दोस्तों। तो ये अपना हीट कितने समय तक इसको देगा, 2.5 मिनट तक देगा। तो अब मेरा थॉट समझना तू बात को, बहुत मजा आने वाली है तेरे को, चला जा सुन। दोस्तों पावर दिया है 10 किलो वाट, पावर का मतलब क्या होता है, चलो किलो का थाउजेंड हो गया वॉट, ठीक है, ten thousand joule per second, watt मतलब जूल पर सेकेंड, ओके, मतलब कि एक सेकेंड में दस हजार जूल हीट ये इसको दे रहा है। क्या बात है सर, क्या बात है। फिर से एक बार दोस्तों, ड्रिल मशीन का पावर है कि वो एक सेकंड में टेन थाउजेंड जूल हीट इसको दे पाए एल्यूमिनियम ब्लॉक को। क्लियर है सर? तो इतना एक सेकंड में इतनी दे रहा है, तो अपना काम कितनी देर चलने वाला है, 2.5 मिनट दोस्तों। तो टाइम 2.5 मिनट दिया है, 2.5 मिनट सेकंड में घुमा दूँ तो दोस्तों ये मिंडी मिंडी गया तीन और डेढ़ सौ सेकेंड हो रहा है कुछ, डेढ़ सौ सेकेंड। तो दोस्तों मैं लिख सकता हूँ 150 सेकेंड में कितना हीट लॉस करेगा, तो heat loss is equals to ten thousand into one fifty. क्या बात है सर, ठीक है। लेकिन एक दिक्कत है, इतना हीट वो लॉस कर रहा है तो इतना ही हीट ब्लॉक को मिलेगा, मुझे कोई इशू नहीं है, ठीक है। लेकिन क्या बोल रहा है दोस्तों, assuming that 50% of power is used up in heating the machine itself और लॉस इन द सराउंडिंग। इसका जो पावर है, मतलब ये जो जितना हीट दे रहा है उसका 50% तो कहाँ लॉस हो रहा है, एटमॉस्फेयर में, सराउंडिंग में लॉस हो रहा है, या इसको ही गर्म होने में टाइम लग रहा है तो उसमें ही वेस्ट हो रहा है ये ड्रिल मशीन को, ठीक है। तो दोस्तों मैं लिख सकता हूँ Q is equals to ten thousand into one fifty, fifty percent, because its efficiency is fifty percent, ठीक है सर, ठीक है। तो Q is equals to ten thousand into one fifty, fifty percent मतलब दोस्तों पचास अपॉन सौ, पचास दूना सौ, सेवेंटी फाइव टू ज़ा, मतलब सेवेंटी फाइव, और ये हो गया ten raise to four joule. तो दोस्तों इतना हीट ये एल्यूमिनियम ब्लॉक को मिलेगा, एल्यूमिनियम ब्लॉक को मिलेगा। ठीक है दोस्तों, एल्यूमिनियम ब्लॉक का देखो सी दिया हुआ है point nine one joule per gram into kelvin है। ग्राम को किलोग्राम में कन्वर्ट करेंगे, नीचे ten raise to minus three, ten raise to minus three ऊपर चला जाएगा तो प्लस थ्री। ठीक है दोस्तों, ठीक है। अब जितना हीट इसने लॉस किया, कितना हीट लॉस किया, पचहत्तर into ten raise to four, उतना ही ये गेन करेगा। चलो, तो ये रहा heat loss by drill machine पचहत्तर into ten raise to four. Fifty percent power consume हो गया ना सर, लॉस हो गया ना, इसलिए मेरे को फिफ्टी परसेंट करना पड़ा, अदरवाइज तो इतना हीट दे रहा था वो डेढ़ सौ into ten raise to four जितना है ना। चलो, हीट कितना गेन करेगा एल्यूमिनियम का block sir, M C delta T, simple concept है सर। पचहत्तर into ten raise to four, M है एट, सी है zero point nine one into ten raise to three, delta T, delta T is equals to seventy five into ten raise to four, eight into zero point nine one into ten raise to three, ये ये गया। आपको कुछ आंसर मिलेगा दोस्तों वन ज़ीरो थ्री केल्विन अप्रॉक्स, देख लेना आंसर। ठीक है, बोलो कहाँ दिक्कत आ रही है, कहाँ दिक्कत आ रही है दोस्तों। यहाँ पे मैं और आपको एक अच्छा सॉल्यूशन देता हूँ तो ये काम आपका कम हो जाएगा। लेकिन ये देसी फिजिक्स है दोस्तों, देसी फिजिक्स है, देसी जुगाड़ किया हुआ है मैंने, आप चिंता नहीं करना, मैं अब अच्छा जुगाड़ दे रहा हूँ आपको, अच्छा जुगाड़ दे रहा हूँ, कैसे देखना। अब दोस्तों मान लो कि मैं ये ड्रिल मशीन का पावर है जो इतना मिला, इसी को ऐसे सॉल्व करूँ तो ये ड्रिल मशीन है और ये एल्यूमिनियम ब्लॉक है, इसका पावर दे रखा है टेन किलो वाट, मतलब कि टेन किलो मतलब थाउजेंड वॉट या तो joule per second. Okay, no worry sir. अब दोस्तों मैं बोल सकता हूँ power is equals to heat upon time, तो हीट है मतलब, अ, एनर्जी अपॉन टाइम, एनर्जी को पावर इनटू टाइम, पावर है टेन थाउजेंड जूल पर सेकेंड और टाइम कितना है ढाई मिनट, हाँ टेन थाउजेंड जूल पर सेकेंड, ढाई मिनट है, मिनट को सेकेंड में कन्वर्ट करो, सिक्सटी सेकेंड, सेकेंड से सेकेंड गया, टेन टेन गया, twenty five into six, twenty five into six ये हो गया, मतलब डेढ़ सौ इंटू टेन थाउजेंड हो गया। बहुत इजी स्मूथ मेथड है, टेंशन नहीं लेना दोस्तों। अब दोस्तों आपको बोला है फिफ्टी परसेंट तो हीट वेस्ट हो रहा है, लॉस हो रहा है, तो क्या करोगे, one fifty into fifty percent ही हीट और ड्रिल मशीन उसको देगा एल्यूमिनियम ब्लॉक को, तो डेढ़ सौ into ten thousand, fifty percent का मतलब फिफ्टी बाई हंड्रेड, दो सेवेंटी फाइव, तो seventy five into ten raise to four. बोलो ये का ये आंसर आया कि नहीं आया, ये का आंसर आया कि नहीं आया? तो तू ये हिसाब से करना तो अच्छा रहेगा, वो छोटे वाला बच्चों वाला लगेगा, ये ये भी कर सकता है, कोई इश्यू नहीं है, ये अच्छा रहेगा, ठीक है। अब फिर ये रहा सर एल्यूमिनियम के बारे में वखाण कर दूँ मैं, थोड़ा तारीफ़ कर दूँ तो एट के जी, सी है zero point nine one into ten raise to three, delta T find करना है। Heat loss by it seventy five into ten raise to four, heat gain by aluminium block. हो गया ना, क्या बात है सर, बस आंसर आएगा वन ज़ीरो थ्री केल्विन। तो आप दोनों हिसाब से आंसर कर सकते हो, टेंशन वाली बात नहीं है, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। चल स्क्रीनशॉट ले ले इसका, स्क्रीनशॉट ले ले दोस्तों, थैंक यू वेरी मच. अच्छा आपको एक इसमें दे दूँ थोड़ा जुगाड़, ये फिफ्टी परसेंट की जगह पे थर्टी परसेंट लो, थर्टी परसेंट लो, ठीक है। और ये जो टेन किलो वाट है ना, टेन किलो वाट उसको सेम रहने दो। ये जो वन पॉइंट फाइव मिनट है इसको वन मिनट कर दो, चलो इसको वन मिनट कर दो, इसको थर्टी परसेंट लॉस कर दो। क्या आंसर आता है कमेंट बॉक्स में ज़रूर से लिखना। Thank you very much.